नमस्कार, वंदे मातरम, जय हिंद। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel CG job education में। साथियों, आज का ये वीडियो है दमदार होने वाला है। जी हाँ, टैग वर्ड पर बात करने वाले हैं, पॉजिटिव निगेटिव टैग वर्ड पर बात करने वाले हैं। सभी विषयों का निचोड़ है। जी हाँ साथियों, यदि आपने इन टैग वर्ड्स को जान लिया तो आपके सभी विषयों के प्रश्न सॉल्व हो जाएंगे। जी हाँ, हम इस वीडियो में टैग वर्ड पर बात करेंगे ही, साथ ही साथ तीस महत्वपूर्ण प्रश्न भी लेंगे जो कि आपके टैग वर्ड से जुड़ा हुआ होगा। तो जो साथी नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। चलिए सीधे वीडियो पर आते हैं। सबसे पहले आपको टैग वर्ड्स पर ध्यान देना होगा। देखिए, सबसे पहले मैं यहाँ बात करूँ निगेटिव टैग वर्ड्स की, तो निगेटिव टैग वर्ड्स आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है। तो जिस प्रश्न के ऑप्शन में आपको केवल, मात्र, सिर्फ ही जैसे शब्द दिखता है साथियों, वो पूरी तरीके से निगेटिव होगा। उन प्रश्नों को आप तुरंत काट देना, उन विकल्प को आप तुरंत काट देना। रटना, याद करना, कंठस्थ करना, ऐसे यदि आपको शब्द दिखते हैं किसी भी विकल्प में तो वो आपके निगेटिव है। दंड, सजा, समस्या, बोझ या हतोत्साहित करना जैसे शब्द मिलता है तो वो आपके निगेटिव है। शिक्षक केंद्रित, पुस्तक केंद्रित की जहां पर बात हो रही हो वो आपकी निगेटिव है। खाली स्लेट, कोरी पट्टियां जैसी बात हो रही है, आप सभी जान रहे हैं वर्तमान में जो बच्चे हैं वो कतई कोरी स्लेट नहीं है साथियों। लैंगिक असमानता की यहाँ पर जब बात हो रही हो जिस ऑप्शन में, वो पूरी तरीके से निगेटिव है। बच्चे के विचार, मातृभाषा, त्रुटियों को यदि महत्व नहीं दिया जा रहा है, याद रखना, तो वो भी निगेटिव है, क्योंकि बच्चा त्रुटि करके सीखता है और त्रुटि करना सीखने की प्रक्रिया का एक सहज हिस्सा है साथियों। ठीक है, जहां पर आपको निष्क्रिय जैसे शब्द दिखे वो भी आपके निगेटिव है भाई। रोजगार, व्यावसायिक, उच्च ग्रेड जैसे, अ, जब आपको शब्द मिलेंगे, ग्रेड देने की बात जब आएंगी तो पूरी तरीके से निगेटिव है। और ऐसे प्रश्न जब आ जाएंगे विकल्प तो पूरी तरीके से निगेटिव है भाई। क्वेश्चन निगेटिव में रहेगा तो ऐसे प्रश्न उत्तर बनेंगे, है ना, याद रखना है इस बात को। इसके अलावा तकनीकी, वैज्ञानिक शब्दावली, सीमित या व्याख्या करने की बात जब आ रही हो तो सभी आपके निगेटिव है। अब बात कर लूँ मैं यहाँ पॉजिटिव टैग वर्ड की, उसके बाद हम प्रश्न लेंगे, कहीं जाने की जरूरत नहीं है, वीडियो को स्किप करने की जरूरत नहीं है। पॉजिटिव टैग वर्ड्स पर आ जाइए तो सर्वांगीण विकास की जब बात हो, तो ये पॉजिटिव है, उत्तर वही उसी के इर्द गिर्द मिलेगा। करके सीखना, हस्तपरक कौशल की जब बात हो तो आपके पॉजिटिव है साथियों। प्रोत्साहन देने की बात की जाए, सम्मान देने की बात की जाए, जिज्ञासा की प्रवृत्ति की जब बात हो रही हो, बच्चों में जिज्ञासा उत्पन्न हो, इस तरह के जब विकल्प में आपके मिले तो आप समझ जाना वो पॉजिटिव है और वही आपके उत्तर हैं, उसी के इर्द गिर्द आपके उत्तर मिलेंगे। बाल केंद्रित जब बात की जाए, व्यवहारिक कुशलता की बात की जाए तो वो पॉजिटिव है साथियों। वास्तविक जीवन से जोड़ना या दैनिक जीवन से जोड़ने की जब बात की जाती है ना, तो एनसीएफ 2005, एनईपी 2020 सभी इसकी खुशामद करता है, सभी इसी के पक्ष में रहते हैं भाई, तो ये भी पॉजिटिव है। लोकतांत्रिक प्रजातांत्रिक वातावरण की जब बात की जाए, व्यक्तिगत भिन्नता की जब बात की जाए तो वह पॉजिटिव टैग वर्ड है और उसी उत्तर आपके विकल्प वैसा ही होगा जो कि पॉजिटिव होता है। समावेशी कक्षा, समावेशी शिक्षा की जहां पर जिस भी ऑप्शन में आपको दिख जाए मित्रों, वही उत्तर है। दृश्य और श्रव्य सामग्री की बात की जाए, संसाधन की बात की जाए, विभिन्न संदर्भ में भाषा के प्रयोग की जाए बातें, तो ये तमाम क्या है आपके पॉजिटिव टैग वर्ड को शो करता है। तो ये तो रहा निगेटिव और पॉजिटिव टैग वर्ड्स। अब आइए हम इससे जुड़ा हुआ प्रश्न लेते हैं। देखो भाई, ये जो प्रश्न ले रहे हैं, ओनली, सिर्फ, केवल जैसे शब्द है जो कि निगेटिव है, आप सभी जान रहे हैं। अब इसी से जुड़ा हुआ प्रश्न पढ़ो आप। देखो भाई, बच्चे किस प्रकार से सीखते हैं? नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा कथन जो है प्रश्न के विषय में सही नहीं है? निगेटिव को आपको बताना है, है ना। बच्चा क्या है भाई, किस प्रकार सीखते हैं? बच्चे तब सीखते हैं जब वे संज्ञानात्मक रूप से तैयार होते हैं, ये तो पॉजिटिव है भाई। तो बच्चे सीखते हैं क्योंकि वे स्वाभाविक रूप से प्रेरित। बच्चे केवल, देखो यहाँ केवल शब्द यहाँ पर आ गया, दैट मीन्स सीधे आपके निगेटिव वर्ड ऑलरेडी आ चुके हैं, तो उत्तर डी हो जाएगा। आंख बंद करके सोचने की भी आपको जरूरत ही नहीं है साथियों। क्वेश्चन नंबर टू, समावेशी शिक्षा से अभिप्राय क्या है भाई? समावेशी शिक्षा से अभिप्राय आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के आरक-, का आरक्षण केवल सरकारी विद्यालयों में ही उपलब्ध कराया जाए। देखो यहाँ पर आपको केवल शब्द दिख गया इस ऑप्शन में, आंख बंद करके ये डायरेक्ट उत्तर आ गया। लेकिन एक चीज हमेशा याद रखना भाई, विकल्प को आपको पहले समझना भी होगा ना, विकल्प कहना क्या चाहता है। हर चीज में केवल केवल देख के आपको उत्तर नहीं बता देना है भाई, वरना पछताते रह जाओगे। देखो निगेटिव वर्ड होता है निष्क्रिय और सक्रिय वर्ड होता है पॉजिटिव, ठीक है। तो देखो भाई, इससे जुड़ा हुआ सवाल, एक बाल केंद्रित कक्षा में शिक्षक की कोई भूमिका नहीं होती, शिक्षक की सक्रिय भूमिका, देखो ये जो सक्रिय भूमिका की बात हो रही है वो पॉजिटिव है। तो शिक्षक की भूमिका सक्रिय है, शिक्षिका की भूमिका तथा विद्यार्थी की ये नहीं है। भाई उल्टी बात हो रही है ना। तो देखो विद्यार्थियों की सक्रिय भूमिका हो, हाँ ये है भाई, शिक्षक की भूमिका निष्क्रिय होना चाहिए, याद रखना भाई। तो ये है सक्रिय और निष्क्रिय से जुड़ा हुआ। अब हम बात करें मानकीकृत स्टैंडर्डाइजेशन या स्टैंडर्ड से रिलेटेड प्रश्न की, तो ये भी एक पॉजिटिव और निगेटिव वर्ड को शो करता है। ये मानकीकृत जो शब्द है निगेटिव है। एक सामाजिक संरचनात्मक कक्षा में कौन सी आकलन विधि अधिक उपयुक्त हो रहेगी सामाजिक संरचनात्मक कक्षा में? तो सहयोगी प्रायोजित कक्षा, एक शब्दोत्तर वाले वस्तुपरक कक्षा, मानक परीक्षण या मात्र स्मरण पर आधारित परीक्षा। एक सामाजिक संरचनात्मक कक्षा की बात यहाँ पर हो रही है साथियों। तो क्या हो जाएगा भाई, इसका सही उत्तर बताएंगे। तो देखो मात्र स्मरण पर आधारित परीक्षा, देखो यहाँ पर मात्र शब्द यहाँ शो हो रहा है, ठीक है भाई, चीजों को समझेंगे। अब आ जाइए, ये निगेटिव वर्ड जो है दंड, सजा, भय जैसी बात होती है ना, तो इससे जुड़ा हुआ प्रश्न है। देखिए प्रश्न को, एक प्राथमिक विद्यालय की अध्यापिका बच्चों को एक प्रभावशाली समस्या समाधानकर्ता बनने के लिए किस प्रकार से प्रोत्साहित कर सकती है? किस प्रकार से प्रोत्साहित कर सकती है? तो देखो, प्रत्येक छोटे कार्य के लिए भौतिक पुरस्कार देकर, केवल प्रतिक्रियात्मक ज्ञान पर बल देकर, गलत उत्तरों को अस्वीकार करके दंडित देकर या बच्चों को सहानुभूत अनुमान लगाने के प्रोत्साहित करके। तो देखो भाई, ये जो है आपके प्रश्न दंड या सजा की बात करती है। तो प्रत्येक छोटे कक्षा को भौतिक पुरस्कार, याद रखना भाई, भौतिक पुरस्कार क्या आएगी? नो, पुरस्कार जैसी बात आपको नहीं लाना है, ठीक है भाई। निगेटिव वर्ड पे आ जाइए, व्याख्या, व्याख्यान या परिभाषा जैसे शब्द आते हैं वो ऑलरेडी निगेटिव है। देखो, एक अध्यापिका अपने विद्यार्थियों में खोजी अधिगम को सुसाध्य करना चाहती है तो अध्यापिका को क्या करना चाहिए? क्या करना चाहिए भाई एक अध्यापिका को? देखो, व्याख्यान विधि का अत्यधिक प्रयोग करने, प्राथमिक कक्षा की बात हो रही है, याद रखना भाई। व्याख्यान ये निगेटिव है, केवल शब्द निगेटिव है। आवश्यकता अनुसार मार्गदर्शन के साथ स्वनिर्देशित प्रयोग को सुसाध्य करना, ये आ जाएगा। ठीक है, चलिए सवाल नंबर देखो सातवां ले, निगेटिव शब्द होता है रटना, याद करना, पॉजिटिव है समझना। अब इससे जुड़ा हुआ देखो तो विद्यार्थियों के अधिगम को सुसाध्य करने के लिए शिक्षिका को निम्नलिखित में से किस पर ध्यान देना चाहिए? किस पर ध्यान देना चाहिए भाई? परीक्षाओं के प्रति भय पैदा करना, ये निगेटिव। ठीक है, निगेटिव चीजें तो हमको पता रहेगी, है ना भाई। देख लो, रट कर याद करने पर बल निगेटिव है, निष्क्रिय निगेटिव, बच्चों के पूर्व ज्ञान के साथ संबंध जोड़ना पॉजिटिव है मित्र। ठीक है भाई, आठवां प्रश्न देखो क्या कहता है, विद्यार्थियों में संकल्पनात्मक समझ को सुसाध्य करने हेतु एक अध्यापक को केवल शब्द आ रहा है निगेटिव। संकल्प समा देखिए, वार्तालाप उदाहरण और गैर उदाहरण को सम्मिलित नहीं करना चाहिए। जो प्रस्तुत किया गया हो पहले से ही ज्ञात है अवसर जो प्रस्तुत किया गया है और जो पहले से ही ज्ञात है उन दोनों में संबंध, ये आ जाएगा पॉजिटिव। ठीक है, तो क्या आ जाएगा भाई, ये भी निगेटिव, पॉजिटिव नंबर थ्री। व्याख्यान विधि यहाँ पर आ गया, ये भी निगेटिव है। ठीक है भाई, वेधन और अभ्यास पर आधारित शब्द भी आपके निगेटिव है मित्र। देखो, बच्चों के चिंतन में संप्रत्यात्मक बदलाव को किस प्रकार प्रोत्साहित किया जा सकता, दंड देकर निगेटिव, बहुविविध उदाहरण देकर, ये बिल्कुल पॉजिटिव है भाई। रट्टा मारना निगेटिव है, बारंबार वेधन की बात हो रही है जो निगेटिव है। ठीक है, अगले सवाल में आ जाओ, पुस्तक केंद्रित, शिक्षक केंद्रित, बाल केंद्रित। ठीक है भाई, बाल केंद्रित पॉजिटिव है, बाकी सभी आपको निगेटिव। तो राशि ने बच्चों की अवधारणाओं के प्रति समझ का आकलन करने के लिए नई विधि का प्रयोग किया। उसने बच्चों से कहा कि मैं देखो कहा कि वे एक उत्तर के लिए जितना संभव हो अधिक से अधिक प्रश्न बनाएं। अब शिक्षण अधिगम का यह उपागम क्या है भाई, बाल केंद्रित है। पाठ्य देखो ये निगेटिव है, ये भी निगेटिव है, उपदेशात्मक नहीं भैया, बाल केंद्रित पॉजिटिव है और बाल केंद्रित आ जाएगा।
देखो यहाँ पर प्रोत्साहित करना पॉजिटिव है, हतोत्साहित करना निगेटिव है। अब इससे जुड़ा हुआ सवाल देखो, एक शिक्षिका को बच्चों के अपने आप से बात करने को क्या प्रतिक्रिया देनी चाहिए? उसे हतोत्साहित करना चाहिए, निगेटिव है, ये भी निगेटिव है। उसे प्रोत्साहित करना चाहिए क्योंकि इससे स्वनियमन सुसाध्य होगा। बिल्कुल शिक्षक की जिम्मेदारी खत्म हो जा रही है, निगेटिव है भाई रे। तो थ्री थ्री इसका ऑप्शन आ जाएगा, ग्यारह का तीन सही उत्तर। चलो बारहवां प्रश्न में आ जाओ। एक शिक्षिका अपनी कक्षा में व्यक्तिगत भिन्नताओं का अर्थपूर्ण ढंग से किस प्रकार ध्यान रख सकती है? यह स्वीकार करके कि विभिन्नताओं का अर्थ अभाव नहीं है। एकेडमिक क्षमताओं के आधार पर बच्चों का नामांकन पृथक, ये निगेटिव है। शारीरिक दृष्टि से विकलांग बच्चों को उनके लिए ये भी निगेटिव है। कक्षा में एकल संस्कृति को प्रोत्साहित, ये भी निगेटिव है। तो पॉजिटिव क्या है दोस्त? यह स्वीकार करके कि भिन्नताओं का अर्थ अभाव नहीं है। ठीक है, चलो भाई, अब समालोचनात्मक चिंतन पर जब बात आई तो ये भी पॉजिटिव वर्ड है मित्र। देखो, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 सुझाती है कि कक्षा अधिगम को पाठ्य पुस्तकों तक सीमित करने के बजाय अधिगम और शिक्षा तथ्य और ज्ञान के कंठस्थीकरण, नो। तीन माह के बाद विद्यार्थियों के विषय वस्तु को बढ़ा दें, नो। खोजबीन और समालोचनात्मक चिंतन बिल्कुल पॉजिटिव है मित्र। ठीक है, सीखने पर केंद्रित नहीं होगा। ओके, अगले सवाल। अब कलन विधि, कलन विधि क्या है भाई? देखो पर प्रश्न को, तो निम्न में से कौन सा एक रचनात्मक गणित कक्षा का अति उपयुक्त उदाहरण है? शिक्षक प्रत्येक विद्यार्थी के पास जाकर कलन विधि के उपयोग से समस्या को हल करने में उसकी सहायता कर रहा है। शिक्षक श्याम पट पर यह गलत, समस्या के समाधान को खोजते समय विद्यार्थी अन्वेषण में व्यस्त है। विद्यार्थी सामूहिक रूप से पहाड़ों को एक लय में गा रहे हैं, नो नो, ये आपका पहला सही उत्तर आ जाएगा। अगले सवाल में आ जाओ भाई, निगेटिव वर्ड है पृथक और नामांकित। देख लो निम्न में से कौन सा समावेश का नियम है? विभेद करना, पृथक करना निगेटिव है। मानकीकृत आदेश, व्यक्तिगत भिन्नताओं को स्वीकार करना पॉजिटिव है। बाकी मानकीकृत, पृथककरण, नामांकित ये सभी निगेटिव हो जाएगा। ठीक है भाई, चलो अगले सवाल में आ जाओ। सोलह, समावेशी शिक्षा में किसकी आवश्यकता है? सीखने के अनुकूल माहौल की, विद्यार्थियों का नामीकरण की, विद्यार्थियों के अलगाव, नो नो नो। तो ए आ जाएगा भाई इसका उत्तर, सीखने के अनुकूल माहौल की आवश्यकता है समावेशी शिक्षा में, ठीक है। चलो अब संवेदनशीलता जो शब्द है वो है हमारा पॉजिटिव। प्रश्न देखो, चलो इसको छोड़ देते हैं, बहुत बारीकी है। चलिए असेसमेंट निगेटिव है भाई, समेटिव असेसमेंट निगेटिव है, फॉर्मेटिव असेसमेंट पॉजिटिव है, ठीक है। चलो फॉर्मेटिव असेसमेंट सतत मूल्यांकन की बात करता है। एक शिक्षक एक महीने की अवधि के अंतराल में विद्यार्थियों को निबंध लेखन के लिए कई ड्राफ्ट लिखने के लिए सहयोग देता है। यदि यह शिक्षक प्रत्येक विद्यार्थी के सभी ड्राफ्ट को ध्यान में रखता है और उन्हीं सभी ड्राफ्ट पर काम करने की प्रक्रिया को भी मान्यता देता है, तो इस प्रकार का मूल्यांकन क्या मूल्यांकन है? योगात्मक, मानकीकृत। तो देखो भाई फॉर्मेटिव असेसमेंट है भाई, रचनात्मक मूल्यांकन, ठीक है। चलिए अगले सवाल में आइए, निगेटिव है ये तुलना करना, ठीक है भाई, ये अच्छे से दिख तो नहीं रहा है, लेकिन यहाँ पर बच्चों को आप न तो लेवलिंग कर पाओगे, कक्षा में दूसरे बच्चों के साथ तुलना भी आप नहीं करोगे, ठीक है। अधिगम क्या और कैसे सीख रहा है इसका भी वर्णन बिल्कुल ये है भाई। चलिए अगले सवाल, त्रुटियां। अब त्रुटियां पॉजिटिव है भाई, त्रुटियां बच्चों के सीखने का हिस्सा है। तो रचिता एक गणित अध्यापिका अपने छात्रों की भाषा कथन वाले प्रश्नों में सही प्रक्रिया पहचानने में त्रुटियों का विश्लेषण कर रही है। अब इसके पीछे क्या कारण है भाई? अधिक त्रुटियां वाले छात्रों का काम त्रुटियां वाले छात्रों से पृथक करना, नो। दंड देना, नो। अधिक प्रश्न त्रुटियां सुधार के लिए अभ्यास वाले त्रुटियों को समझना क्योंकि ये छात्रों के चिंतन में मदद करता है, बिल्कुल भाई। चौथा इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला पांचवा है, अ, ये चलिए 21 प्रश्न कथन पर आधारित है मित्रों, कथन को छोड़ देते हैं भाई। अगला देखो, इसमें निगेटिव और पॉजिटिव टैग वर्ड के अंदर उपेक्षा करना निगेटिव है और अवसर देना पॉजिटिव है, ठीक है। चलो प्रश्न पर आ जाओ। प्रगतिशील शिक्षा के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? कम क्षमता वाले बच्चों की कक्षा में उपेक्षा करनी चाहिए, नो, निगेटिव। कक्षा में प्रजातंत्र का कोई स्थान न हो, निगेटिव। विद्यार्थियों को समस्या समाधान हेतु प्रोत्साहित करना बिल्कुल पॉजिटिव है मित्र। कक्षा में पाठ्य पुस्तक केंद्रित, नो।
तो इसका सही उत्तर क्या होगा भाई? तीसरा हो जाएगा, समस्या समाधान के लिए प्रोत्साहित करें। ठीक है, चलिए अगले सवाल की तरफ आ जाओ। सवाल, चलो अगला टैग वर्ड पर जुड़ा हुआ सवाल, जिज्ञासा एक पॉजिटिव वर्ड है भाई। चलो जिज्ञासा से जुड़ा हुआ सवाल देखो, एक अध्यापिका चाहती है कि उसके विद्यार्थी आंतरिक रूप से अभिप्रेरित रहे, तो इसके लिए क्या करना चाहिए? उसे कक्षा में प्रतियोगिताओं को प्रोत्साहित करना चाहिए और बच्चों में तुलना नहीं करना है भाई, निगेटिव है। बच्चों में डर की भाव पैदा करना निगेटिव है। भौतिक पुरस्कार देना निगेटिव है। बच्चों में जिज्ञासा प्रोत्साहित करनी चाहिए। ठीक है भाई, चौथा इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल देखो भाई, पॉजिटिव वर्ड है वास्तविक जीवन से जोड़ना या दैनिक जीवन से जोड़ना, जहां आपको दिख गया उत्तर वहीं से मिलेगा। तो देखो भाई, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की जो रूपरेखा है 2005 मानती है कि गणित में चिंतन और तर्कणा का एक तरीका क्या होना चाहिए भाई, शामिल होना चाहिए, है ना। एनसीएफ 2005 गणित में चिंतन और तर्क करना, तो इस दृष्टिकोण को किसके द्वारा प्राप्त कर सकते हो? कोचिंग देकर, नो। खोजबीन उपागम का उपयोग आएगा करना, हस्तपरक कौशल, हाँ ये आपका होगा भाई दूसरा दमदार है, बाकी सभी निगेटिव है। ठीक है, अगला सवाल, रोजगार, व्यावसायिक, उच्च ग्रेड, ग्रेड की शिक्षा सभी निगेटिव है मेरे मित्र। ग्रेड देना, एनसीएफ 2005 के अनुसार प्राथमिक स्तर पर गणित शिक्षण का उद्देश्य निम्न में कौन सा नहीं है? देखो, गणित में उच्चतर और अमूर्त पढ़ाई की तैयारी कराना है, गणित की, गणित को बच्चे की जिंदगी के अनुभव के साथ भाग बनाना जी, समस्या समाधान और समस्या प्रस्तुत करने कौशल को जी, तर्कसंगत विचारों को प्रोत्साहित करना नहीं है। देखो भाई, यहाँ पर निगेटिव को आपको बताना है, तर्कसंगत विचारों को प्रोत्साहित करोगे, सत्य है भाई। समस्या समाधान और समस्या प्रस्तुत करने के कौशल को प्रोत्साहित करना, बच्चों, गणित को बच्चों के जिंदगी के अनुभवों का भाग बनाना, भाग नहीं अनुभव के साथ जोड़ना है भाई आपको। ठीक है, चलिए, मातृभाषा एक पॉजिटिव वर्ड है। मातृभाषा भाषाओं के अधिगम के बारे में कौन सी बात सही नहीं है? देख लो, मातृभाषा केवल संज्ञानात्मक वृद्धि में मदद करती है। देखो, मातृभाषा बेहतर संज्ञानात्मक, सॉरी, बेहतर संज्ञानात्मक वृद्धि करती है भाई, सही है।
मातृभाषा दूसरी भाषाओं के अधिगम को बाधित करती है। नो, बाधा पहुंचाएगी नहीं भाई, सबसे ज्यादा निगेटिव यही तो होगा ना। बाकी कौशलों को सुगमता, देखो अंतर्व्यक्तिक संप्रेषण कौशल सुगम बनाता है और धनात्मक समझ में वृद्धि करता है, सभी पॉजिटिव है। दूसरा आपका निगेटिव। चलिए, बहुभाषिकता पॉजिटिव वर्ड है भाई, तो मातृभाषा आधारित बहुभाषिकता क्या है? तो विकल्प को आ जाओ भाई। प्रत्येक विद्यार्थी अपनी विद्यालयी शिक्षा अपनी मातृभाषा में आरंभ करती है, उसके बाद अंग्रेजी भाषा में अध्ययन करती है। सभी विद्यालयों में मातृभाषा या घर की भाषा के माध्यम के रूप में प्रत्येक विद्यार्थी अपनी आरंभिक शिक्षा विद्यालय में मातृभाषा घर की भाषा में आरंभ करती है और बाद में अधिक भाषाओं से जुड़ती है। सभी विद्यालयों में अभिभावकों की मांग को पूरा करने के लिए अंग्रेजी पढ़ाई में देखो भाई, प्रत्येक शिक्षार्थी अपनी आरंभिक शिक्षा विद्यालय में मातृभाषा घर की भाषा में आरंभ करती है और बाद में अधिक भाषाओं से जुड़ती है। बिल्कुल सही है भाई। तीसरा, चलो अंतिम देखते हैं भाई, विभिन्न संदर्भ जैसे ऑप्शन में आप आ जाए तो ये पॉजिटिव है। प्राथमिक कक्षाओं में रोल प्ले करना भूमिका निर्वाह का उद्देश्य होना चाहिए। बच्चों के अभि, को अभिनय सिखाना एक पद्धति के रूप में इस्तेमाल, विभिन्न संदर्भों में प्रयोग करने के अवसर भाषा प्रयोग के, है ना, तो ये भी पॉजिटिव है। तो आई होप साथियों हमने टैग वर्ड्स लिए, पॉजिटिव और निगेटिव टैग वर्ड्स लिए और इन्हीं टैग वर्ड्स से जुड़े हुआ हमने सवाल भी देखे। तो बिल्कुल आपको इन सवालों के जवाब जानने के बाद अब टैग वर्ड जहां पर भी आ जाए आपके सवाल अच्छे से जाएंगे। चलिए आप चाहें तो स्क्रीनशॉट कर सकते हैं, मैंने स्क्रीनशॉट करने के लिए छोड़ रखा है भाई। तो बिल्कुल साथियों आप चाहो तो पॉजिटिव और निगेटिव टैग वर्ड्स को आसानी से याद रख सकते हो और बिल्कुल आपके पेपर को सॉल्व करने में आसानी होगी। समय की बचत करने के लिए टैग वर्ड बहुत ही फायदेमंद है। जी हाँ साथियों, इस वीडियो में इतना ही। जो साथी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।